जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। आपका अपना channel quiz of the day with AJ में आपका स्वागत है। मैं आपका साथी AJ आज के इस वीडियो में लेकर के आया हूं HURL का कंप्लीट syllabus. चाहे आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हो, चाहे वो जीईटी वाले हो या डीईटी वाले हो, चाहे आपका branch chemical हो, mechanical हो, इंस्ट्रूमेंटेशन हो, इलेक्ट्रॉनिक्स हो, electrical हो या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन हो या फिर chemical हो, आप या फिर आप बीएससी वाले हो, चाहे आपका PCM में से किसी से हो, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से, अगर आप HURL का अप्लाई किए हो तो अब फाइनली HURL का कंप्लीट syllabus डिटेल्स में चैप्टर वाइज मिल गया है। इसमें आपको हर सब्जेक्ट का डिटेल्स में मिलेगा, आपको कौन-कौन सब्जेक्ट में कौन-कौन टॉपिक कवर करके जाने हैं, कंप्लीट syllabus मिलेगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको तैयारी करने में मजा आएगा, क्योंकि एक आपको आइडिया लग जाएगा कि हमको क्या पढ़ के जाना है। और जो बीएससी वाले दोस्त हैं, PCM वाले, उनको ये डाउट था कि कहीं हमको फिजिक्स भी तो नहीं पढ़ के जाना है, मैथमेटिक्स भी तो अलग से नहीं पढ़ के जाना है 100 मार्क्स के लिए। तो कंप्लीट इसमें आपके syllabus के रिगार्डिंग आपके मन में जो भी क्वेश्चन है, इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। तो बिना समय व्यतीत करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो, स्टार्ट करते हैं।
हाँ तो दोस्तों चलते हैं आज के इस वीडियो की तरफ। इस वीडियो में मैं डिटेल्स syllabus के बारे में बात करूंगा। सबसे पहले syllabus for chemical engineering graduate engineer training, ये बीटेक वालों के लिए है, जीईटी वालों के लिए है। इसके बाद मैं वन बाय वन सारे पे बात करूंगा, चाहे आप किसी भी branch से हो, ठीक है। तो अगर बीटेक में अगर chemical वाले दोस्त अगर देख रहे हैं तो उनके लिए प्रोसेस कैलकुलेशन और थर्मोडायनामिक्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद फ्लूइड मैकेनिक्स और mechanical ऑपरेशन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। इसके बाद अब जैसे फ्लूइड मैकेनिक्स में कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं आपको, कौन-कौन से चैप्टर्स कवर करने हैं, वो पूरे डिटेल्स में आपको यहाँ पे मेंशन्ड है। आप वीडियो को पॉज करके देख लीजिए। इसी तरह से हीट ट्रांसफर में क्या-क्या मेंशन्ड है वो आप यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। पूरा डिटेल्स मैं नहीं आपको बताऊंगा।
इस तरह से फिर मास ट्रांसफर में आपको क्या क्या पढ़ के जाना है वो पूरा देख लीजिए। Fick's law, molecular diffusion in fluids, mass transfer coefficient, film penetration and surface renewable theory, momentum and heat, heat and mass transfer analogy, पूरा डिटेल्स आप लोग एक बार वीडियो को पॉज करके जरूर देख लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको chemical रिएक्शन इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग से आएगा, क्या क्या टॉपिक पढ़ने हैं इसमें आपको पूरा मेंशन्ड है, आप एक बार इसको देख लीजिए। फिर इंस्ट्रूमेंटेशन एंड प्रोसेस कंट्रोल से आपको क्या क्या कवर करके जाने हैं तो वो है, देख लीजिए सारे आपको यहाँ पे मेंशन्ड है। फिर प्लांट डिजाइन एंड इकोनॉमिक्स से क्या क्या टॉपिक आने हैं वो देख लीजिए। इसके बाद आपको chemical टेक्नोलॉजी भी पढ़ के जाना पड़ेगा। तो ये था chemical वालों के लिए, जीईटी वालों के लिए। अब है इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के लिए क्या क्या चैप्टर पढ़ के जाने हैं वो आप देख लीजिए, यहाँ पे मेंशन्ड है। वीडियो को पॉज करके आप देख लीजिए, हो सके तो आप अपना जिस भी ब्रांच के हो स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद ये सब तो इंस्ट्रूमेंटेशन वाले ही हैं, जैसे सिग्नल एंड सिस्टम, फिर control system, analogy and electronics, digital electronics, ये सब टॉपिक, ये सब चैप्टर्स पढ़ के जाने हैं। इसके बाद digital electronics, measurement, sensor and industrial instrumentation, ये सब आपको इंस्ट्रूमेंटेशन वाले दोस्तों के लिए है। इसके बाद कम्युनिकेशन एंड ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट, ये सब पढ़ के जाने हैं। अगर electrical इंजीनियरिंग वाले दोस्त देख रहे हैं, जीईटी वाले, तो उसके लिए भी क्या-क्या चैप्टर्स हैं देख लीजिए, कौन-कौन सा सब्जेक्ट है, बेसिक कंसेप्ट, फिर electric circuit, magnetic circuit, AC fundamental और एसी फंडामेंटल्स, उस, उसका सिंगल फेज ट्रांसफार्मर, फिर उसके बाद मेजरिंग एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, ये सारे चैप्टर्स आपको देख के जाने पड़ेंगे। फिर उसके बाद सिंक्रोनस, फिर generation, transmission and distribution, estimation and costing, ठीक है। इसके बाद utilization and electrical energy, basic electronics, ये तो उसके बाद। इसके बाद अगर कोई mechanical वाले साथी देख रहे हैं, mechanical वाले, तो उनके लिए है electrical इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, ठीक है। उसके बाद मटेरियल साइंस एंड मेट्रोलॉजी से आएगा। इसके बाद स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से कौन-कौन सा टॉपिक आपको पढ़ के जाने हैं ये पूरे आप देख लीजिए। इसके बाद फिर उसके बाद पेज को आपको पॉज करके देख लीजिए, हर ब्रांच का मैं पूरा डिटेल्स नहीं जाऊंगा, ठीक है।
इसके बाद अब चलिए अब आ जाते हैं diploma वाले दोस्तों के लिए, ठीक है। डीईटी वालों के लिए, diploma वालों के लिए क्या है, जो हमारे chemical वाले दोस्त देख रहे हैं उनको फ्लूइड मैकेनिक्स में क्या-क्या पढ़ के जाने हैं, तो fluids, flow of incompressible fluid, measuring of flowing fluids, orifice meter, venturi meter, pitot tube, rotameter, weirs और notch, transportation of fluids, classification of pump, construction and operation of air lift, reciprocating, rotary, centrifugal, gear pump, handling of solid, conveying equipment and their classification, general construction and industrial application. उसके बाद belt conveyor, chain conveyors and screw conveyors, types of filtration equipment and their application. इन सारे टॉपिक्स पे आपको फ्लूइड मैकेनिक्स में करके जाने हैं। फ्लूइड मैकेनिक्स और इसमें सॉलिड हैंडलिंग जो जिसको mechanical ऑपरेशन वाले सब्जेक्ट में आपको ये सब पढ़ने पड़ेंगे कन्वेयर, कन्वेयर के बारे में। इसके बाद आपको मटेरियल एंड एनर्जी बैलेंस वाला भी पढ़ के जाना पड़ेगा। Scope of material and energy balance in chemical industry, gas and gas mixture, ideal gas law, Boyle's law, Charles law, value of universal gas constant, Amagat's law, partial pressure, van der Waals equation, average molecular weight, density and composition, ठीक है, material balance without chemical reaction, material balance with chemical reaction. उसके बाद chemical इंजीनियरिंग थर्मोडायनेमिक्स से आपको क्या-क्या पढ़ के जाने पड़ेंगे, introduction and basic concept, first law of thermodynamics for open and close system, second law of thermodynamics and third law of thermodynamics, entropy, application of second law of thermodynamics, chemical reaction, equilibrium and vapour liquid equilibrium. ये आपको क्या, अ, सीआरई से पढ़ के, अ, पढ़ के जा-, ये sorry CET chemical engineering thermodynamics से पढ़ के जाने पड़ेंगे। उसके बाद हीट ट्रांसफर ऑपरेशन से mode of heat transfer, conduction, convection, radiation, heat exchanger, उसके बाद बॉइलिंग एंड कंडेंसेशन, इवेपोरेटर, इन सारे टॉपिक आपको हीट ट्रांसफर से पढ़ के जाने पड़ेंगे और भी कुछ। इसके बाद देखिए chemical technology and chemical reaction engineering में आपको क्या-क्या पढ़ के जाना पड़ेगा। Introduction of chemical process industry with reference to Indian resources, trade and export potential, sugar industry, sugar उसके बाद शुगर इंडस्ट्री वाला भी पढ़ के जाना पड़ेगा, सोप एंड डिटर्जेंट पढ़ के जाना पड़ेगा, pulp paper industry, polymer cement industry, introduction and uses of insecticide, pesticides and herbicides, reactor design, introduction of heterogeneous reacting system, catalysis. ये सारा जो है सो chemical टेक्नोलॉजी से आपको देख के जाना पड़ेगा। उसके बाद मास ट्रांसफर ऑपरेशन में आपको diffusion, gas absorption and desorption, humidification and dehumidification, drying, distillation, extraction, leaching और एड्जॉर्प्शन, ये सारे टॉपिक से आएंगे। इसके बाद आपको pollution control and industrial safety, ये पढ़ के आपको जाना पड़ेगा, जिसमें air pollution, water pollution, environment protection, radioactive pollution, solid waste management, pollution acts and safety in chemical industry. उसके बाद introduction to paint and polymer industry, ये आपको इस, ये सब पढ़ के जाना पड़ेगा, देख लीजिए टॉपिक, ये chemical वाले साथी के लिए है। इसके बाद plastic material and principle of polymer sciences, फिर उसके बाद इंट्रोडक्शन ऑफ फर्टिलाइजर टेक्नोलॉजी, कौन कौन सा टॉपिक है आप एक बार जरूर देख लीजिए, पिगमेंट एंड एक्सटेंडर्स, उसके बाद पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री, पेट्रोकेमिकल प्रोसेसिंग, ठीक है, जिसमें कि आपको introduction technology of dehydrogenation, oxidation, hydration, sulphonation, alkylation, ये सब क्या होता है आपको देख के जाना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद तो ये सब था टोटल chemical वाले दोस्तों के लिए पूरा डिटेल्स में syllabus टॉपिक वाइज। अब इंस्ट्रूमेंटेशन वाले दोस्त अगर देख रहे हैं तो इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के लिए क्या-क्या है वो आप देख लीजिए, यहाँ पे वीडियो को पॉज करके देख लीजिए वन बाय वन, स्क्रीनशॉट आप चाहे तो ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अब चलिए, अब जो दोस्त PCM वाले हैं, बहुत बहुत डिमांड था ये सब syllabus का, बहुत मेहनत के बाद ये मिला है कहीं से। syllabus फॉर बीएससी, जो PCM वाले दोस्त हैं, क्वेश्चन का डिस्ट्रीब्यूशन क्या कैसे मैं एक वीडियो में बना चुका हूं, आपको जैसे कि पता है 100 मार्क्स का आपको PCM वाले दोस्तों को आना है। PCM जो पीसी किए हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से बीएससी, उनके लिए 100 मार्क्स का जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपको पढ़ के जाना पड़ेगा, जिसमें atomic structure, chemical bonding and molecular structure, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको फंडामेंटल ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, उसके बाद stereo, stereo chemistry, aliphatic hydrocarbon, alkene, alkyne और alkenes, formation of metal aldehyde, addition of bromine and alkylene K M N O four, ozonolysis and oxidation with whole alkali K M N O four. उसके बाद आपको फिजिकल केमिस्ट्री पढ़ के जाना पड़ेगा, ठीक है। फिजिकल केमिस्ट्री में कौन कौन सा टॉपिक है एक देख लीजिए। इसके बाद आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी पढ़ में और भी क्या क्या पढ़ के जाना पड़ेंगे, functional group, approach of the reactions, precipitations reaction in context of their structure, aromatic, उसके बाद एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में एल्काइल और allyl halides, alcohol, phenol and ether, alcohol, phenol, ether, aliphatic और एरोमेटिक, एल्डिहाइड एंड कीटोन। फिर फिजिकल केमिस्ट्री, फिजिकल केमिस्ट्री में सॉल्यूशन चैप्टर हो गया, थर्मोडायनेमिक ऑफ आइडियल सॉल्यूशन, ठीक है, Raoult's law, non ideal solution, ये सारे टॉपिक आपको पढ़ के जाने पड़ेंगे।
उसके बाद ऑर्गेनिक केमिस्ट्री फिर देख लीजिए, ये सब आपको देख के जाना पड़ेगा। फिर कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, फिजिकल केमिस्ट्री, ठीक है, ये सब आपको पढ़ के जाना पड़ेगा। फिर उसके बाद chemical काइनेटिक्स, ठीक है, आर्हेनियस इक्वेशन। तो ये सारा जो है सो केमिस्ट्री वाले। कुछ दोस्त का ये क्यूरी था कि कहीं फिजिक्स भी तो मुझे पढ़ के नहीं जाना पड़ेगा, तो दोस्त आपको फिजिक्स देखने की ज़रूरत नहीं है, फिजिक्स से क्वेश्चन नहीं आए, फिजिक्स इस syllabus में नहीं है, पूरा डिटेल्स ये syllabus मिल गया है बहुत। अब देखिए, अब 100 मार्क्स का जो आपका PCM वाले दोस्तों के लिए जो 100 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा उसमें फिजिक्स नहीं आना है। उसके बाद जो 50 मार्क्स जो दोनों के लिए है, चाहे वो किसी भी ब्रांच के हो, नॉन टेक वाला पार्ट जो सेम है, ठीक है, उसके लिए जनरल इंग्लिश से 10 मार्क्स का आएगा, एप्टीट्यूड से 10 मार्क्स का, और रीजनिंग का 10 मार्क्स का, और जीके से 20 मार्क्स का, ठीक है। इसके लिए आपको इंग्लिश में क्या-क्या पढ़ के जाना पड़ेगा, synonyms and antonyms, cloze test, sentence structure, spot and error, vocabulary, one word substitution, comprehension passage, idioms and phrases, spelling, sentence improvement, parajumble, preposition, active and passive voice, ये आपको इंग्लिश में पढ़ के जाना पड़ेंगे। फिर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आपको number system, HCF, LCM, decimal fraction, ठीक है, simplification, percentage, average, profit loss, discount, time and distance, time and work, ratio, proportional, simple interest, compound interest, partnership, algebra, probability और स्टैटिस्टिक्स, ये आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में पढ़ के जाना है। रीजनिंग में आपको word on out, blood relation, direction sense test, order and ranking, analogy, coding decoding, number series, alphanumeric series, seating arrangement, one word one word formation, syllogism और स्टेट एंड कंक्लूजन, ये रीजनिंग से पढ़ के जाना है। उसके बाद आपको जनरल अवेयरनेस से Indian history, art and culture, Indian polity and constitution, Indian geography, general science, basic computer, environment, country and capital, currency, books and author, sports and science and technology. तो ये आपको इस तरह से इसका पूरा कंप्लीट syllabus है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा। और जो भी ब्रांच वाले दोस्त हैं, आपको अपने अपने ब्रांच के का जो भी आपको चाहिए इसका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है, ओके। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।